हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज मैं कच्चे आम से आम का छुंदा बना रही हूँ। तो इसके लिए मैंने कच्चे आम लिए हैं चार और इसको हमने अच्छे से धुल करके और छील करके इसको कपड़े से पोंछ के छील करके और कद्दूकस कर लिया है। ये मेरे घर के पेड़ के आम थे, गांव से आए थे, तो इसमें अभी बीज कच्चे हैं। आप जो रेडीमेड आम खरीद कर लेंगे उसमें तो बीज पक गए होंगे, लेकिन आप उसको छील करके कद्दूकस कर सकते हैं और फिर बीज हटा दीजिएगा। फिर मैंने ये सारे आम कद्दूकस कर लिए हैं। तो फिर उसके बाद हम एक चम्मच तेल डाल करके पैन में उसमें सौंफ डाले हैं और उसके बाद ये आम के छुंदे को डाल देंगे। इसके साथ हम चीनी या गुड़ भी डालेंगे। तो मैंने चीनी का भी इस्तेमाल किया है और गुड़ का भी। एक कटोरी मैंने चीनी डाली है और गुड़ भी मैंने डाल दिया है। आप अपने आवश्यकता अनुसार सिर्फ चीनी से भी बना सकते हैं, सिर्फ गुड़ से भी बना सकते हैं। थोड़ा सा इसमें मैंने काला नमक एक चम्मच डाला है, आप सादा नमक भी डाल सकते हैं। फिर थोड़ा सा मैंने लाल मिर्च चटपटे के लिए डाला है और इसमें हम थोड़ा सा गरम मसाला डाले हैं। थोड़ा सा ये चटपटा सा स्वाद हो जाएगा। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। इसे पूरी पराठे के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी। जब इसमें एक तार की चाशनी बन जाए तब जो है हम इसको गैस को बंद करके इसको ठंडा करके किसी भी एयर टाइट डिब्बे में रख करके फ्रिज में रख करके महीने भर खा सकते हैं। पूड़ी पराठा के साथ ये बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। रेसिपी पसंद आएगी तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।